हेलो एवरीवन, आज हम Indian Evidence Act का जो केस डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है Patel Hiralal versus State of Gujarat. ये 2002 का केस है। इस केस के फैक्ट कुछ इस तरह है। Patel hiralal jyoitram, यहाँ पे उनका अफेयर होता है आशा बेन के सिस्टर शारदा बेन से, और यहाँ पे आशा बेन जो होती हैं वो इस चीज़ का अपोज करते ही करती हैं, और जिस वजह से Patel hiralal जो होते हैं यहाँ पे किसी कंबस्टिबल लिक्विड को आशा बेन के ऊपर थ्रो करते हैं और लाइटर से उन्हें जला देते हैं। तो इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे जो आशा बेन होती हैं वो dying declaration यानी कि वो पूरी तरह से जल चुकी होती हैं। जब उन्हें हॉस्पिटल में लेकर जाया जाता है तो यहाँ पे वो dying declaration रिकॉर्ड करवाती हैं, और ये dying declaration वो ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 1988 को तीन dying declaration वो रिकॉर्ड करवाती हैं। तो जो उनके dying declaration वो सबसे पहले एफ आई आर रजिस्टर्ड करवाती करी जाती है उनके स्टेटमेंट के बेसिस पे, जो कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड की करवाई जाती है और उनको बताया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे वो इसके साथ साथ वो पूरी स्टोरी अपने हस्बैंड को भी बताती हैं, और उसके बाद वो एफ आई आर में जो नाम बताती हैं एक्यूज्ड का वो hiralal lalchand बताती हैं। और उसके बाद ही यहाँ पे जब इन्वेस्टिगेशन के दौरान वो क्लेरिफाइड करती हैं और क्लेरिफाई करने के बाद वो सही नाम बताती हैं jyoitram का। तो यहाँ पर कुल मिला के जो फैक्ट है, सॉरी, यहाँ पे जो legal issue सामने आता है वो यही होता है कि क्या जो यहाँ पे डिकीज्ड पर्सन है उन्होंने जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई है क्या वो dying declaration में फॉल करेगी या नहीं करेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे जो एफ आई आर रजिस्टर्ड होती है ये ध्यान रखने की बात है कि वो hiralal lalchand के नाम पे होती है, और उसके बाद वो क्लेरिफाइड नाम होता है hiralal jyoitram. तो ये जो है वो ठीक कराई जाती है स्टेट इसको मतलब नाम को। तो इन इसके बेसिस पे सेशन कोर्ट ये कहता है, सेशन कोर्ट एक्चुअली वो अक्यूज्ड को एक्विट कर देता है कि यहाँ पे नाम अलग है, जो एक्यूज्ड जिस पर्सन को अरेस्ट किया है वो hiralal jyoitram है। हाई कोर्ट यहाँ पे hiralal jyoitram को कन्विक्ट करता है और कहता है कि ये dying declaration में फॉल करेगा। लेकिन यहाँ पे फिर मामला जाता है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे वो कहता है कि जो सी आर पी सी का यहाँ पे सेक्शन 162 है जिसके अंदर यहाँ पे स्टेटमेंट वगैरह रिकॉर्ड की गई हैं, और वो यहाँ पे क्या है कि उसका एक्सेप्शन है section 32 Indian Evidence Act. Indian Evidence Act एक तरह से यहाँ पे हियरसे एविडेंस होते हैं जो जनरली एक एक्सेप्शन ही माने जाते हैं। तो इसके साथ ही यहाँ पे हाई सुप्रीम कोर्ट दो चीज़ों को ऑब्जर्व करता है कि दो कैटेगरीज के थ्रू यहाँ पे दो चीज़ें ऐसी होती हैं अगर प्रेजेंट हो तो सेक्शन 32 क्लॉज 1 के थ्रू वो वैलिड होती है, यानी कि जो स्टेटमेंट है अगर डिकीज्ड पर्सन की वो रिलेटेड होनी चाहिए डेथ की, उसकी डेथ से रिलेट होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ जो स्टेटमेंट है वो उस पूरे ट्रांजैक्शन, उस पूरे सर्कमस्टांसेस के ट्रांजैक्शन से रिलेट करती होनी चाहिए जिससे उसकी डेथ हुई है।
तो यहाँ पे जो पूरा केस है और सर्कमस्टांसेस हैं, जो सारी चीज़ें हैं, वो बिल्कुल यहाँ पे रिलेट कर रही है। और दूसरी चीज़, जो बर्न विमेन है जो पूरी तरह से जल चुकी है, वो पूरे कॉन्शियस माइंड के साथ यहाँ पे स्टेटमेंट को रिकॉर्ड करवाती है। इसी वजह से ये जो dying declaration है और जो करेक्शन ऑफ द नेम है वो बिल्कुल वैलिड है। और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जो है वो हाई कोर्ट के डिसीजन को वैलिड ठहराते हुए अक्यूज्ड पर्सन को कन्विक्ट करती है। Thank you.